नमस्कार दोस्तों, आप सभी का स्वागत है। आज हम जो लेक्चर पढ़ने वाले हैं बहुत ही ज़्यादा एक्साइटिंग और बहुत ही ज़्यादा इंटरेस्टिंग होने वाला है। आज का हमारा लेक्चर है adjectives, बट ये adjective हम यहाँ से स्टार्ट नहीं कर रहे हैं क्योंकि adjectives हम ऑलरेडी आपको पढ़ा चुके हैं इससे पहले वाले लेक्चर में। जी हाँ, adjectives का एक लेक्चर ऑलरेडी हो चुका है और अगर आपने वो लेक्चर अभी तक नहीं देखा है तो आप इससे पिछला वीडियो ज़रूर जाकर देख लीजिए। उसमें हमने आपको बताया था adjective क्या होता है और adjective कितने प्रकार के होते हैं। जी हाँ, adjective छः प्रकार के हमने आपको वहाँ पर बताया था। नंबर एक था adjective ऑफ क्वालिटी, नंबर दो था adjective ऑफ क्वांटिटी और नंबर तीन था adjective ऑफ नंबर। ठीक है, नंबर। ये तीन तरह के adjective हम आपको पिछले लेक्चर में पढ़ा चुके हैं और आज हम तीन adjectives और कवर करने वाले हैं, demonstrative adjective, possessive adjective और interrogative adjective. ये तीन adjective हम आज के लेक्चर में कवर करेंगे। इसके पहले वाले लेक्चर को अगर आपने नहीं देखा है तो आप पहले जाकर वो लेक्चर ज़रूर देख लीजिए, उससे आपकी कनेक्टिविटी दोनों लेक्चर के साथ में बन जाएगी और आपका adjective वाला जो पार्ट है, जो पोर्शन है, वो हमेशा हमेशा के लिए क्लियर हो जाएगा। कोई कन्फ्यूजन नहीं रहेगा, कोई डाउट आपके दिमाग में नहीं रहने वाला है। जी हाँ, आज हम कर, स्टार्ट करने वाले हैं adjective. और देखिए adjective एक्चुअल में होता क्या है। जब आप कोई मूवी देखते हैं तो आपके दिमाग में कोई ख्याल आता होगा मूवी की तारीफ़ करने के लिए या उसको बुरा कहने के लिए। ठीक है, इट्स अ गुड मूवी और इट्स अ बैड मूवी। ठीक है, ये जो वर्ड है गुड और ये जो वर्ड है बैड, ये दोनों ही adjective हैं। ठीक है, अगर आपका रिजल्ट अच्छा आया तो आप खुश होंगे, ठीक है, you, you will feel good, और अगर आपका रिजल्ट ख़राब आया तो यू विल फील बैड। ठीक है, तो ये दो ही वर्ड नहीं है, ये दो ही वर्ड नहीं है, और भी जैसे स्मार्ट, इंटेलिजेंट, ग्रेट, इस प्रकार के जितने भी तारीफ़ करने वाले वर्ड, यानी तारीफ़ कह लीजिए या बुराई कह लीजिए, ठीक है, इस प्रकार के जितने भी वर्ड्स हैं जो हमारी नाउन के बारे में बताते हैं, हमारे नाउन के बारे में बताते हैं या तारीफ़ करते हैं, ठीक है, तारीफ़ करते हैं या बुराई करते हैं, बट उनकी विशेषता के बारे में बताते हैं। किसकी? नाउन की, नाउन की विशेषता के बारे में बताते हैं। ऐसे वर्ड्स को हम कहते हैं adjectives. जी हाँ, adjectives उतना ही आसान है। आपके चारों तरफ आप अपने रोज़मर्रा की ज़िंदगी में किसी के बारे में कोई भी अच्छी चीज़ बोलते हैं या उसकी विशेषता के बारे में बताते हैं या फिर उसके बारे में बताते हैं क्या खास बात उसके अंदर है, ठीक है, तो वो क्या है, वो adjective है। आप उसको adjective से कनेक्ट कर पाते हैं। ठीक है, और ज़्यादा अगर आपने adjective के बारे, बारे में पढ़ना है, इंट्रोडक्शन जानना है, तो आप पिछले लेक्चर जाकर ज़रूर देख लीजिए। आज हम स्टार्ट करने वाले हैं demonstrative adjective क्या होता है। ठीक है, ये कुछ सेंटेंस यहाँ पर दिए गए हैं, आप पढ़िए। देखिए, this bike is Rahul's, it tells us which bike.
It tells us which bike, किसकी बाइक है ये हमें इस सेंटेंस से पता लग रहा है, ठीक है। I can see that mango tree, it tells us which mango tree, कौन सा मैंगो ट्री के बारे में ये बात कर रहा है, किसकी साइकिल है और कौन सा मैंगो ट्री है। जिस वर्ड से हमें ये पता लगता है, जिस वर्ड से हमें ये पता लगता है कि कौन सी, किसकी साइकिल है और कौन सा मैंगो ट्री है, उन्हीं शब्दों को हम कहते हैं demonstrative adjective. और वो किस प्रकार के वर्ड्स होते हैं? वो होते हैं दिस, दैट, दोज, दीज, ठीक है। ये जो वर्ड्स हैं, ये वर्ड्स जो पर्टिकुलर चीज़ को इंडिकेट करते हैं, किसी स्पेसिफिक चीज़ को इंडिकेट करते हैं, किसी specific person, place, things, animals, idea को इंडिकेट करते हैं, ठीक है, उसी को हम कहते हैं demonstrative adjective. आई होप ये आपको समझ में आ गया होगा। तो demonstrative adjectives is an adjective which is used to point out, इसको आप कीवर्ड है, इसको आप ध्यान रखिएगा, पॉइंट आउट नेमिंग वर्ड्स। और नेमिंग वर्ड्स क्या होते हैं? नाउन्स। नेमिंग वर्ड नाउन होते हैं। और नाउन क्या होता है? Person, place, things, animal, idea, इन सब के नाम ही तो होते हैं नेमिंग वर्ड्स, इन सब के नाम ही तो होता है नाउन। जी, जी हाँ, इन सब के बारे में जो वर्ड पॉइंट आउट करता है उसी को हम कहते हैं demonstrative adjective. और वो किस प्रकार के वर्ड्स हैं? This, that, these, those and such, ठीक है, ये सब वर्ड्स हैं हमारे demonstrative adjectives. आगे एक एक करके हम इनको समझते हैं एग्जाम्पल की मदद से। जैसे यहाँ पर दिया गया who gave you this book, who gave you this book, this book, तो ये जो वर्ड है this, that is called demonstrative word and this is called demonstrative adjective, ठीक है। डी ए मैं शॉर्ट में लिख रहा हूँ demonstrative adjective. Okay, who gave you this book, demonstrative adjective है। क्वेश्चन सेंटेंस तो है ही, ठीक है, बट हमने यहाँ पर क्या पहचाना, demonstrative adjective है या नहीं है। Okay, such a fantastic match it was, such a fantastic match, ये जो वर्ड है सच, ये भी demonstrative adjective की कैटेगरी में ही आएगा। And Kamal lives in that house, किस हाउस में रहता है, दैट हाउस, तो ये जो वर्ड है दैट, ये इस घर के बारे में बता रहा है, इस घर को पॉइंट आउट, पॉइंट आउट कर रहा है, इसलिए ये क्या हो गया हमारा demonstrative adjective हो गया। एंड दोज बॉयज़, ठीक है, कौन से बॉयज़, दोज बॉय, ये वो जो वर्ड है दोज, ये demonstrative adjective हो गया, क्योंकि ये वर्ड इंडिकेट कर रहा है उन लड़कों को, those boys are my friends, जो मेरे मित्र हैं उनको इंडिकेट कर रहा है कौन सा word, those boys, those word, तो ये हो गया demonstrative adjective. I have seen that movie, कौन सी मूवी देखी है मैंने, ये क्या इंडिकेट कर रहा है, ये वर्ड इंडिकेट कर रहा है, तो ये हो गया आपका demonstrative adjective. Such kids are loved by all, इस प्रकार के बच्चे सभी को पसंद आते हैं। किस प्रकार के बच्चे, ये बता, ये पता, पता लगता है किससे, इस वर्ड से, such kids are loved by all, तो ये वर्ड हो गया demonstrative adjective. Okay, did you join that school, कौन सा स्कूल ज्वाइन किया आपने, ये किससे पता लग रहा है, दैट स्कूल, ठीक है, तो ये पता लग रहा है इस वर्ड से, तो ये हो गया आपका demonstrative adjective. उसी प्रकार रोहन वांट्स दैट पेन, कौन सा पेन, वो पेन जो वहाँ पर पड़ा हुआ है टेबल के ऊपर, फर्श के ऊपर, सेल्फ में, ठीक है, तो ये किससे पता लगेगा, पर्टिकुलर इस वर्ड से पता लगेगा कि आप किसको पॉइंट आउट कर रहे हैं, कौन से पेन को पॉइंट आउट कर रहे हैं, तो ये हो गया demonstrative adjective. Okay, Meeta was looking for this book, इस किताब के लिए देख रही थी मीता, ठीक है, इस किताब को खोज रही थी, तो पर्टिकुलर बुक को इंडिकेट किया गया है, इसलिए हो गया demonstrative adjective. उसी प्रकार से सच अ ब्यूटीफुल पिक्चर, कितनी ब्यूटीफुल पिक्चर है, एक पर्टिकुलर पिक्चर की तरफ इंडिकेट करके बोला जा रहा है, इसलिए ये हो गया demonstrative adjective. अब मुझे बताइए आपको चीज़ समझ में आई कि नहीं आई। अगर आपने पिछले वाला लेक्चर्स नहीं देखा है तो ज़रूर देख लीजिए, वहाँ से भी आपको चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। Adjective क्या होता है, adjective और प्रोनाउन किस प्रकार से यूज़ होते हैं और adjectives को हम कैसे पहचान सकते हैं, वो आपको वहाँ से क्लियर हो जाएगी। और इन एग्जाम्पल्स की मदद से तो आपको adjectives 100% क्लियर होने वाला है, ये मेरी गारंटी है। ओके, नेक्स्ट हम चलते हैं, देखिए possessive adjective. Possessive adjective क्या होता है? सबसे पहले आप बात कीजिए Possessive की। Possessive होता क्या है एक्चुअली? जो एक नाउन का दूसरे नाउन के ऊपर, एक प्रोनाउन का दूसरे प्रोनाउन के ऊपर पोजीशन, ऑनरशिप शो करता है, उसको हम कहते हैं Possessive. पोजीशन भी मैंने आपको पढ़ा दिया था, यानी नाउन, नाउन पोजीशन, ठीक है, नाउन पोजीशन वाला लेक्चर भी मैंने आपको पढ़ा दिया है ऑलरेडी। अगर आपने वो लेक्चर नहीं देखा है तो आप पोजीशन, Possessive नाउन्स के बारे में जानना चाहते हैं तो आप वहां पर जाकर देख सकते हैं। Pratiyogita House यूट्यूब चैनल की <clears throat> English grammar की प्लेलिस्ट में ऑलरेडी 10 से 12 लेक्चर हमने कवर करवा दिए हैं इससे पहले, आप उनको भी जाकर देख सकते हैं। ओके, हम बात करते हैं possessive adjective क्या होता है। देखिए सेंटेंस के मदद से हम इसको समझने की कोशिश करते हैं। My book is lying on the table, ठीक है, माई बुक, इससे क्या पता लग रहा है, मेरी किताब है, मेरा पोजीशन है, मेरी ऑनरशिप है उस किताब के ऊपर, इसलिए ये क्या हो गया, possessive adjective हो गया। They said their house, their house के बारे में बात हो रही है, ये जो वर्ड है देयर, ये क्या है, पोजीशन है। माई बुक क्या है, पोजीशन है। अच्छा, हम आने वाले लेक्चर में, आगे जो लेक्चर आएगा उसमें हम आपको डिफरेंस भी बताएंगे कि possessive adjective, possessive pronoun, ठीक है, उसमें क्या डिफरेंस होता है, demonstrative adjective, demonstrative pronoun में क्या डिफरेंस होता है, ये हम आपको आने वाले लेक्चर में आगे बताएंगे। यहाँ पर आप केवल और केवल possessive adjective, possessive Adjective के बारे में पढ़िए। ओके, यहाँ पर बताया कि माई बुक, Possessive मैंने आपको बताया था क्या होता है, Possessive होता है ऑनरशिप या अधिकार प्रदर्शित करने वाले वर्ड्स। तो इससे सेंटेंस से क्या पता लग रहा है, my book is lying on the table, मेरी किताब टेबल पर पड़ी है। तो इससे पता लगता है माई बुक, माई बुक से पता लगता है कि यह क्या है, Possessive adjective है। उसी प्रकार they sold their house, they sold their house, तो their house से पता लगता है कि ये अधिकार प्रदर्शित कर रहा है उस घर के ऊपर जो बिक चुका है। ठीक है, तो इससे हो गया क्या, Possessive adjective हो गया। Okay, a possessive adjective is an adjective that shows possession और बिलोंगिंग्स। कैसे, जैसे एग्जांपल की मदद से आप समझिए, his, her, our, my and your, इस प्रकार के वर्ड्स, <clears throat> इस प्रकार के वर्ड्स जब आप देखेंगे किसी भी सेंटेंस में और वो नाउन के पहले अटैच होंगे तो आपको लगेगा या आप समझ जाएँ कि वो Possessive adjective है। It answer the question whose, कि क्या करता है, it answer the question whose, किसका अधिकार है, किसकी वो चीज़ है जिसके बारे में हम बात कर रहे हैं। इसका, इस प्रकार के सेंटेंसेस से हमें इस क्वेश्चन का आंसर मिलता है कि किसका है वो। ठीक है, तब हम समझ पाएँगे कि Possessive adjective क्या होता है। देखिए यहाँ पर आप सेंटेंसेस की मदद से समझिए। Children open page, children open page 15 of your English book. अभी मैंने आपको बताया था कि किसका पता लगता है, हुज, किसकी किताब है, of, of your English book. ठीक है, ये जो वर्ड है योर, ये हो गया आपका Possessive adjective को शो करता है, प्रदर्शित करता है। नेक्स्ट में देखिए हुज बुक, यहाँ तो वर्ड ही आ गया हुज, किसकी किताब है, are lying on the table, जो टेबल पर पड़ी है, तो ये हो गया आपका Possessive adjective. ठीक है, तो बहुत ही सिंपल तरीके से बिना रटे आप सेंटेंस के अंदर समझ सकते हैं कि Possessive adjective है कि Possessive pronoun है। ठीक है, और इनमें भी डिफरेंस भी आपको आगे आने वाले लेक्चर में बता दूँगा। ओके, माई पेट, ठीक है, मेरा जो पालतू है, is not well, अच्छा मतलब बीमार है, वो ठीक नहीं है, my pet is not well. तो माई पेट, ये देखो पेट के ऊपर इस शब्द का बिलोंगिंग या ऑनरशिप शो कर रहा है। पेट क्या हुआ, एक नाउन हुआ, ठीक है, उसके पहले आने वाला जो वर्ड है वो लग गया तो वो क्या हो गया आपका adjective हो गया। ठीक है, वो adjective हो गया, तो ये क्या हो गया, Possessive adjective. ओके, उसी प्रकार से which insect is crawling on my pencil box, मेरी पेंसिल बॉक्स पे कौन सा इंसेक्ट क्रॉल कर रहा है। ठीक है, तो इंसेक्ट क्या हो गया, नाउन हो गया, उसके पहले लगने वाला वर्ड adjective हो गया, इसीलिए हम इसको कह सकते हैं कि ये वर्ड इसके ऊपर अपना पोजीशन शो कर रहा है, तो ये हो गया Possessive adjective. ओके, उसकी प्रकार से which dress do you like the best, कौन सी ड्रेस आपको सबसे ज़्यादा पसंद है, तो which dress जो यहाँ पे लिखा गया है, ड्रेस तो हो गया आपका नाउन, और नाउन के पहले लगने वाला जो वर्ड होता है वो adjective हो गया, और अगर ये adjective इसके पहले लगा है तो ये इसके ऊपर इसका पोजीशन शो करता है, इसलिए ये हो गया आपका Possessive adjective. ओके, तो इसी प्रकार से ये आपको समझ में आ गया होगा।
अब हम बात करते हैं आपके आपके लास्ट जो हमारा adjective है वो है interrogative adjective. और interrogative adjective क्या होता है? जो क्वेश्चंस पूछते हैं, सिंपल, जिसमें क्वेश्चन पूछा जाता है। तो what animal is that, इस प्रकार से क्वेश्चन पूछा जाएगा कि what animal is that, यानी जो क्वेश्चन वर्ड है, जो क्वेश्चन वर्ड है वो आपके नाउन के पहले प्लेस किया जाएगा, लिखा जाएगा। जैसे एनिमल के पहले व्हाट लगा दिया, बुक के पहले हुज लगा दिया और ड्रेस के पहले विच लगा दिया, ठीक है। और यहाँ पर क्या दिखाया जाएगा? यहाँ पर पोजीशन दिखाया जाएगा, ठीक है, यहाँ पर पोजीशन दिखाया जाएगा, ठीक है। और क्या किया जाएगा? क्वेश्चन पूछा जाएगा, क्वेश्चन पूछा जाएगा। तो what animal is that, क्या एनिमल है? Whose book are you reading, किसकी किताब पढ़ रही हो? Which dress do you want, कौन सी ड्रेस तुम्हें चाहिए? तो क्वेश्चन पूछा जा रहा है, आस्किंग क्वेश्चंस, आस्किंग क्वेश्चंस, ठीक है। तो ये क्या हो गया? Interrogative, interrogative adjective. Okay, अब यहाँ पर एक स्टोरी दी गई है, इस स्टोरी को आप पॉज करके पढ़ लीजिए। इस स्टोरी के अंदर आपको हर चीज़ मिल जाएगी, इस स्टोरी के अंदर आपको सारे adjectives देखने को मिल जाएंगे, ठीक है। जैसे यहाँ पे दिया गया, one day two merchants named Ram and Shyam came to the magnificent court of Akbar. Akbar के कोर्ट में आए और your majesty, उन्होंने क्या कहा? राम सेड, राम ने कहा, your majesty this, this is my friend Shyam, this is my friend. देखिए यहाँ पर लिखा क्या है, पोजीशन दिखा रहा है फ्रेंड का, माई, तो ये हो गया क्या, Possessive adjective हो गया, ठीक है। I had given, I had given him my treasure, my treasure जो यहाँ लिखा है ये क्या हो गया, Possessive adjective हो गया। Before going on some work, some work ये क्या हो गया, पोजेशन, ये कौन सा adjective हो गया, सम वर्क। क्या आप इसको काउंट कर सकते हैं? जी नहीं, आप इसको काउंट नहीं कर सकते, तो ये हो गया adjective ऑफ क्वांटिटी, ये हो गया adjective of quantity. Some work in a new town, मुझे, मुझे कुछ न्यू टाउन में काम करने के लिए जाना था, तो मैंने अपनी ट्रेजर यानी अपना जो धन है, दौलत है, वो अपने फ्रेंड को दे दी। उसके बाद कह रहा है कि आफ्टर रिटर्निंग फ्रॉम देयर, वहाँ से लौटने के बाद, when I asked, जब मैंने पूछा उससे, him to return that treasure, अपना जो धन है वापस देने के लिए, तो ही इज़ डिनाइंग, वो मना कर रहा है एवरीथिंग, हर चीज़ से कि मैंने तो लिया ही नहीं। तो श्याम सेड, <clears throat> यहाँ पर ये आपको direct indirect active passive voice, क्योंकि एक स्टोरी है उसमें सब चीज़ें आपको देखने को मिलेगी, लेकिन हम किस एंगल से इसको पढ़ रहे हैं, हम इसको adjective के एंगल से पढ़ रहे हैं। ओके, नो योर मैजेस्टी, अब उसने कहा, श्याम ने, श्याम ने कहा कि no your majesty you can check, आप चेक कर सकते हैं, माई हाउस, मेरा घर, Ram never gave me, Ram never gave me his treasure, उसने कभी मुझे अपने ट्रेजर दी ही नहीं, तो ही इज़ लाइंग, वो झूठ बोल रहा है, ठीक है।
उसके बाद आगे चलिए, यहाँ पर कुछ प्रोनाउन भी आपको देखने को मिलेंगे, हर चीज़ आपको देखने को मिलेगी, लेकिन जहाँ पर adjective होगा वो मैं आपको बता दूंगा। ओके, अकबर टोल्ड, <clears throat> जैसे इसने कहा कि he is lying, he is lying, तो ये जो लाइंग वर्ड है वो झूठ बोल रहा है, ठीक है, तो he is lying, तो किसके बारे में बात कर रहा है? राम के बारे में बात कर रहा है, लाइंग वर्ड, तो ये क्या हो गया आपका? Adjective हो गया। Okay, Akbar told his soldiers to check Shyam's house. Akbar told his soldiers to check Shyam's, देखो श्याम के आगे अपोस्ट्रोफ एस लगा है तो ये क्या हो गया? पोजीशन हो गया, नाउन पोजीशन हो गया, Shyam's, Shyam's house in the evening, evening में श्याम का घर चेक करने के लिए बात हुई है। The soldiers did, soldiers ने किया, not finding anything, और वहाँ पर कुछ भी नहीं मिला। On the next day Akbar said, Akbar ने कहा, we could not find anything in Shyam's house, हमें, हमने श्याम के घर की तलाशी तो ली बट हमें वहाँ पर कुछ भी नहीं मिला। श्याम के घर की कैसे आ गया? अपोस्ट्रोफ एस लगा दिया तो श्याम्स पोजीशन हो गया, ठीक है, तो ये हो गया आपका possessive noun. Okay, so Ram must be lying, Ram तो झूठ ही बोल रहा होगा। तो बीरबल आ, बीरबल अकबर इंटेलिजेंट कॉर्टियर, जो अकबर का इंटेलिजेंट कॉर्टियर है, कोर्ट में काम करने वाला अधिकारी है, मंत्री है, उसने कहा your majesty give me a chance to solve this case, आप मुझे ये च-, एक चांस दीजिए इस केस को सॉल्व करने के लिए, ठीक है। Actually I have found the treasure, मुझे वो खजाना मिल गया है, and I have kept it in my house, देखिए my house ये क्या हो गया? Possessive adjective हो गया। I will submit it to your court, मैं कल इसको आपके कोर्ट में सबमिट कर दूंगा, ठीक है। ये कहा किसने? बीरबल ने अकबर को। ओके, ऑल वर सरप्राइज्ड, सभी लोग सरप्राइज थे, टू हियर दिस, ये सुनकर। When the court was dismissed, जब कोर्ट डिसमिस हो गया, ख़त्म हो गया, Birbal ask the royal soldiers, Birbal ने रॉयल सोल्जर्स को बोला to follow Shyam's in disguise, ठीक है। डिस्गाइज मतलब क्या है? छिप कर, छिपा कर, भेष बदल कर, ठीक है। तो बीरबल ने बोला सोल्जर्स को कि आप श्याम का पीछा कीजिए छिप कर, देखते हैं आगे क्या होता है। तो श्याम वेंट होम, श्याम घर गया, ठीक है। एंड आफ्टर सम टाइम, और कुछ समय के बाद, ही केम आउट, वो बाहर आया। He went into a deep forest, घने जंगलों में गया अंदर, एंड डग अ प्लेस, एक प्लेस, एक जगह को खोदा, नियर अ बिग ट्री, एक बड़े पेड़ के पास, ठीक है। तो ये नियर क्या है? नियर प्रपोजिशन है, ठीक है। उसके बाद आगे चलिए, एंड क्या है? एंड कंजक्शन है। He took out a huge bag, उसने एक बहुत बड़ा बैग निकाला वहाँ से, इन विच देयर वर, वहाँ पर क्या था? There were the, uh, lost ornaments, जो खोए हुए जितने भी आभूषण थे वो उसके अंदर थे बैग के। तो immediately the soldiers arrested him, immediately soldiers ने उसको अरेस्ट कर लिया। दे प्रोड्यूस्ड हिम, उन्होंने उसको प्रस्तुत किया, him in the court before Akbar, Akbar के सामने, बिफोर मतलब सामने, ये क्या है? प्रपोजिशन है। ओके, बीरबल सैड, बीरबल ने कहा, your majesty I did not find the lost, मुझे खोया हुआ खजाना नहीं मिला। I wanted to find out, मैं केवल तलाश करना चाहता था whether Shyam was innocent, Shyam innocent है कि नहीं। बट व्हेन आई सेड, जब मैंने ऐसा कहा तो श्याम बिकेम अनेक्सियस, अनेक्सियस मतलब अनकंफर्टेबल हो गया, and went and checked the place, और उसको लगा कि ये मेरा खजाना कहीं किसी ने चुरा तो नहीं लिया, तो वो उस जगह पर गया जहाँ पर खजाना छिपा हुआ था, where he had really hidden, जहाँ पर उसने एक्चुअल में उसको छिपाया था खजाने को। So please arrest Shyam and return the treasure to Ram, और राम को वो खजाना वापस दे दिया जाए। तो इंटरेस्टिंग स्टोरी थी, उम्मीद है आपको ये स्टोरी पसंद आई होगी, उम्मीद है आपको adjectives भी पसंद आया होगा। छह प्रकार के adjectives हम कवर कर चुके हैं और यहाँ पर adjectives का एंड होता है। अगले लेक्चर्स में मैं आपको पढ़ाऊंगा क्या adjectives compare, degree of comparison, adjectives degree of comparison, कि किस प्रकार से हम गुड बेटर बेस्ट, ठीक है, और मतलब किस प्रकार से हम दो चीज़ों के बीच में कंपैरिजन करते हैं या एक चीज़ का बाकी सभी चीज़ों से कंपैरिजन करते हैं, वो हम आने वाले लेक्चर में पढ़ेंगे। और उसके आने वाले लेक्चर, अगले लेक्चर में हम आपको पढ़ाएंगे कि किस प्रकार से adjectives और प्रोनाउंस, यानी जितने भी adjectives होते हैं, जैसे adjective of quality, adjective of numbers, adjective of quantity, ठीक है, ये सारे आपको प्रोनाउन में भी देखने को मिलेंगे। इनमें थोड़ा थोड़ा सा डिफरेंस है कि adjective ऑफ नंबर क्या होता है और <clears throat> प्रोनाउन क्या, प्रोनाउन ऑफ नंबर क्या होता है। तो ये चीज़ें आपको देखने को मिलेगी आने वाले लेक्चर्स में। तब तक के लिए आप वेट कीजिए, पिछले लेक्चर्स को ज़रूर देख लीजिए अगर आपने नहीं देखा है तो। उम्मीद है ये आपको लेक्चर पसंद आया होगा। मैं अगले लेक्चर के लिए तैयार होता हूँ, तब तक आप भी तैयार हो जाइए पिछले लेक्चर्स को देखकर। Thank you very much. जय हिंद।